नमस्ते जी, नमस्ते सभी को, नमस्ते। आ, नमस्ते, गुड आफ्टरनून, जय हिंद, राधे राधे। स्वागत है आप सभी का RAHI adhyayan dhaam पर। मेरे सभी प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी लोग कैसे हैं, क्या हाल चाल है, आपकी तैयारी कैसी चल रही है, एक बार मुझे मैसेज करके बताइए। सब बढ़िया, सब ठीक ठाक? चलिए, नमस्ते रिंकी, आरुषि नमस्ते। और कोई एनीबडी एल्स, कोई कुछ कहना चाहता है मुझसे? नहीं कहना चाहता, सब नाराज है मुझसे एकदम। चलिए, सभी लोगों को नमस्ते। एक बार आप लोग शेयर कर दीजिए क्लास को, हम लोग अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज हमारा टॉपिक है आधुनिक काल, और जैसा कि मैंने आप सभी को बताया हुआ था, आज भारतेंदु से लेके अनीता, शालिनी वाजपेयी, रितु नमस्ते, एंड आर्यन, राही, श्वेता मुसाफिर, वंदना, आकांक्षा मौर्य एंड आविर्भाव, उपासना शर्मा, सब सब बढ़िया, सब ठीक है ना? चलो, सृष्टि, राही, मंजू और मनप्रीत कौर, तो हम लोग स्टार्ट किया जाए फिर। और आ, कल तो आपकी क्लास नहीं हो पाई थी, टीजीटी की क्लास की वजह से थोड़ा सा मैं व्यस्त था। और एक चीज और मैं आपको बता दूं कि आज से जो आपकी क्लास स्टार्ट हो रही भारतेंदु से लेके छायावाद तक है ये, है ना। मैंने आज आपको काम दिया था कि भारतेंदु से लेके छायावाद तक तैयार करके आना था। कहां से? भारतेंदु से लेके छायावाद तक तैयार करके आना था। तो इसमें आपको जो कंटेंट यूज करना था वो मेरे क्लास नोट्स, क्या यूज करना था? मेरे क्लास नोट्स यूज करना था। अगर ये नहीं है तो आपको सरस्वती पांडे या गोविंद पांडे मैंने बोला था, या आपको बोला था पुनीत राय, है ना, या पुनीत राय, या आपको बोला था दृष्टि, या आपको क्या बोला था दृष्टि, है ना। अभी आपको इतना ही करना था, चाहे ये ये ना हो तो ये, ये ना हो तो ये, ये ना हो तो ये, इनमें से कोई एक यूज करना था बस, ठीक है जी, इनमें से कोई एक यूज करना था। आज हम लोग एक प्रश्न को करेंगे, फटाफट करेंगे, स्पीड के साथ करेंगे, देखेंगे कितनी जल्दी हो जाता है, ठीक है भैया। चलिए, तो सभी लोग लाइव आ जाइए। और नमस्ते एजुकेशन एकेडमी, क्या नाम है आपका? हम लोग अपने टॉपिक की शुरुआत कर रहे हैं।
तो साथियों, हम लोग शुरू कर रहे हैं अपने एक टॉपिक का जिसका नाम है आधुनिक काल। और आधुनिक काल में भारतेंदु से लेकर छायावाद तक कुछ प्रश्नों को हम करेंगे, फिर तेजी से करेंगे, देखेंगे कितना मैक्सिमम प्रश्न हो सकता है। आधुनिक काल का जो पार्ट है वो किसी भी एग्जाम के लिए, चाहे वो NET/JRF में हो, चाहे वो tgt pgt में हो, चाहे वह एमपी वर्ग में हो, चाहे वह राजस्थान वर्ग में हो, आधुनिक काल का काव्य और आधुनिक काल का गद्य एक महत्वपूर्ण योगदान हमेशा से इस एग्जाम में रखता है, मतलब अपना महत्वपूर्ण योगदान देता है, क्योंकि इसका सिलेबस जो है अच्छा भी है, ज्यादा भी है। तो हम लोग फटाफट एक जगह से करेंगे, एक सिलेक्टेड प्रश्न है उसे कर लेंगे। दो तीन तरीके के प्रश्न आपको करना है इसमें से। मैं आप सभी को बता दूं, इसमें से मैं तीन तरीके के प्रश्न कराऊंगा। पहला प्रश्न आपको जो साधारण प्रश्न है, जो साधारण प्रश्न है, है ना, जिनको मैंने यहां वहां से उठा लिया वो हो गए। दूसरे नंबर पे शुक्ल जी ने जो, शुक्ल जी के अनुसार जो मैं करा चुका हूं इसे भी कराऊंगा। फिर तीसरे नंबर पर मिक्स कराऊंगा। मिक्स का मतलब पांडे से भी उठा लिया, है ना, पुनीत राय से उठा लिया, बच्चन से भी उठा लिया, शुक्ल से उठा लिया, ऐसे मिक्स करके एक टॉपिक पर तीन काम करेंगे। तो आज हमारा काम साधारण वाला है, फिर शुक्ल और मिक्स वाला आगे कर लेंगे, समय नहीं लगाएंगे, जल्दी जल्दी बताएंगे, है ना। तो पहला प्रश्न आपका सामने है, ये कहते हैं कि आधुनिक काल को गद्य काल की संज्ञा किसने दी? बिना सोचे तुरंत बता दीजिए, जल्दी से बताइए। अनुराधा नमस्ते, बहुत अच्छी स्टूडेंट हैं अनुराधा राज कपूर राय। एंड uh, जल्दी से बताइए, अगर आपके पास प्रश्न आए आधुनिक काल को गद्य काल की संज्ञा किसने दी, तो आप क्या बताओगे? आपका आंसर आना चाहिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने दी। और अगर आपसे पूछा जाए रामकुमार वर्मा ने क्या कहा, तो आप क्या कहेंगे? पता होना चाहिए ना नमिता आशीर्वाद, क्या नाम है आपका? शिल्पी, बताओ रामकुमार वर्मा ने क्या कहा है? आधुनिक काल को रामकुमार वर्मा ने क्या कहा है? सोच के बताइए, मैं नहीं बताऊंगा। दो नंबर पाइए आप। आधुनिक काल के काव्य की एक विशेषता है, क्या विशेषता है? आधुनिक काल के काव्य की क्या विशेषता है? आधुनिक काल के फटाफट ये रिवीजन चल रहा है, रिवीजन में हम सारे प्रश्न को लेंगे। हिंदी के आधुनिक काल के काव्य की एक विशेषता यह है कि यह जनजीवन के साथ चला, करुण रस को प्रधानता मिली, इसमें जीवन के विभिन्न समस्याओं उनके समाधान को स्थान मिला, उपर्युक्त सभी। दो नंबर प्रश्न आपके सामने है और इसमें जीवन के विभिन्न समस्याओं और समाधान को स्थान मिला। साथियों, अगर आप रीतिकाल में देखेंगे तो रीतिकाल में क्या था बताइए? श्रृंगारिकता था, दरबारी जीवन था, आम जनजीवन से नहीं जुड़ा था। लेकिन भक्ति का भी स्वरूप बदल जाता है, भक्ति भी आम जनजीवन से, को नहीं पकड़त मेरो हाथ, है ना, कहाँ करुणानिधि केशव सोए, जागत नाही लाख जतन कर भारतवासी रोए। यानी जो भक्ति की धारणा है, जो समाज की धारणा है, वह सभी आम जनता के साथ जुड़ती है और यहीं से काव्य का स्वरूप और विस्तृत होता चला जाता है। जैसे जैसे आधुनिक काल बढ़ेगा वैसे वैसे इसका स्वरूप विस्तृत होता चला जाएगा, है ना। विशेषता सबसे बड़ी ये है। अगर मैं तीन नंबर की बात करूं, आधुनिक काल के काव्य में आपको क्या चीज मिलती है? कविताएं खड़ी बोली में, कविताएं ब्रज में, कविताएं केवल अवधि में, कविताएं ब्रज व अवधि में लिखी गई, तो आप क्या बताओगे?
अंजू यादव। एक बार सभी लोग आप लोग बताइए, तब तक मैं आपके लिए दवाई बना देता हूं। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, दवाई लेने के बाद क्लास की गति बढ़ जाती है, हमारी गति और आप दोनों की गति बढ़ जाती है। साथियों, अमृत के समान दवा है, दवा और अमृत एक समान है।
यहाँ पर
सही जवाब आता हुआ यहां पर पहला वाला। अब आप कहेंगे सर अवधि में भी लिखी गई, कई लोग उठा लेंगे डंडा, कहेंगे कि हम हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं, हम हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं, आप शुक्ल हैं, कैसे आपने कह दिया गुरुजी, हम मारपीट कर लेंगे आपसे। तो मैं उनसे कहूंगा कि साथियों, ब्रज में लिखी जाती थी, लेकिन यही वो समय है जब वो खड़ी बोली में चली गई। जब वो खड़ी बोली में केवल एक युग की बात नहीं कर रहा है, भारतेंदु युग में आप सभी लोग देखोगे तो जो काव्य था वो ब्रज में और गद्य जो है खड़ी बोली में लिखा जाने लगा। लेकिन आधुनिक द्विवेदी युग आते आते क्या हो गया, सभी खड़ी बोली चली गई। और उसमें भारतेंदु ने भी कहा मैं कितना भी चाहूं बनाना चाहूं, लेकिन हमसे खड़ी बोली में कविता रची ही नहीं जाती है। तो साथियों, यहाँ पे वो आधुनिक काल की बात कर रहा है, केवल एक युग की बात नहीं कर रहा। तो भारतेंदु युग में आपको ब्रज में मिलेंगी, लेकिन आगे बढ़ते चले जाओगे तो खड़ी बोली में इसकी यह विशेषता है, कविताएं खड़ी बोली में, इसलिए डी वाला आंसर नहीं। प्रतीक्षा, तुम जाओगी तो मन कैसे लगेगा, तुम्हारे बिना जिया लागे ना, रहो यहीं रहो, पढ़ती रहो। चार नंबर पे आ जाओ। आधुनिक काल की काव्य रचनाओं में, आधुनिक काल की काव्य रचनाओं में, अब देखो इतना बढ़िया तुम्हारे लिए मैसेज कर दिया, अब तो हमको लगता है कि तुम क्लास खत्म हो जाएगी तो भी नहीं जाओगे। बताओ।
वाले ऑप्शन।
हम्म, अगर आपसे पूछा जाए <laughs> विनीत बताओ। <laughs> पैक पर पैक बताओ तो क्या हो जाएगा? उपर्युक्त सभी आंसर हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। पांच नंबर की तरफ बढ़ता हूं। प्रारंभिक गद्य की भाषा क्या थी? जो प्रारंभिक गद्य थे उसकी भाषा क्या थी? प्रारंभिक गद्य की भाषा क्या थी? फटाफट बताइए, जल्दी रिवीजन करिए। एक घंटे में मैक्सिमम से मैक्सिमम प्रश्न करने की कोशिश करेंगे। अगर आपके पास पांच नंबर प्रश्न आए तो क्या बताओगे? अंशु कुमारी नमस्ते। तो आरंभिक गद्य आपको ब्रज भाषा मिलेगा। आरंभिक गद्य किसमें? ब्रज भाषा में। छह नंबर, हिंदी साहित्य में गद्य का विकास किसके साथ हुआ? हिंदी साहित्य में गद्य का विकास किसके साथ हुआ?
उनको नहीं पता पैग क्या होता है। अगर इसका मतलब वो हिंदी की छात्रा हो ही नहीं सकती। हिंदी की छात्रा होती तो उनको पता होता कि हरिवंश राय बच्चन कोई शराबी थोड़ी थे, है ना। वो दार्शनिक रचनाएं होती है, उनकी रचना उनको सुनाना, कह देना हे बावली, हे बावड़ी पूंछ वाली लड़की, हे, अब बावड़ी वो बोला जाता ना कि बोलना कि <laughs> हे कुएं के उसमें क्या बोलते हैं वो ब्रह्म राक्षस वाली लड़की, तुमको जानना चाहिए। क्या जानना चाहिए? कहते हैं कि जीवन में मधु है मधुघट के प्याले हैं, है ना, जीवन में मधु है मधुघट के प्याले हैं। वो कच्चा पीने वाला है जो कच्ची मधु से जला हुआ, कब रोता है चिल्लाता है, जो बात गई। उनकी कल्पना देखिए, मृद मिट्टी के हैं बने हुए मधुघट फूटा ही करते हैं, लघु जीवन लेकर आए हैं प्याले टूटा ही करते हैं, फिर भी मदिरालय में देखो मधुघट हैं मधु के प्याले हैं, जो मादक के मारे हैं वो मधु लूटा ही करते हैं। वहां पे जो शब्द है, अगर आप प्रतीक नहीं समझ पाए साहित्य का, तो फिर आपको साहित्य लेने का कोई अधिकार नहीं है। फिर मेरे अंदर प्लेटो की आत्मा आ जाएगी और मैं घोघा पकड़ लूंगा। गलत जवाब।
इसमें सी होगा गलत जवाब है।
हाँ, छह नंबर का बताइए, पद्य के बाद हुआ, पद्य के बाद हुआ।
पद के बाद
अगर मैं सात नंबर की तरफ बढ़ूं, हिंदी में गद्य का प्राचीनतम रूप किस ग्रंथ में मिलता है? हिंदी में गद्य का प्राचीनतम रूप किस में मिलता है? ठीक नहीं, वो एक प्रतीक है, वो रचना के एक अलग दिशा में ले जाना है, वो रचना को एक अलौकिक बनाना है, है कि नहीं? कविता से क्वेश्चन लाओ, यूनिट पांच, ठीक है, ठीक है। गिद्ध ग, हिंदी में गद्य का प्राचीनतम रूप किस ग्रंथ में मिलता है? अभी आपने कुछ दिन पहले पढ़ा था, है ना, चौरासी वैष्णवन की वार्ता किसकी है? गोकुलनाथ की। दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता और चौरासी वैष्णवन की वार्ता गोकुलनाथ की रचना है। आठ नंबर बताइए, आधुनिक काल में ब्रज भाषा का स्थान किसने ले लिया? साहित्य के विद्यार्थी हैं आप लोग। एक बार थोड़ा सा दवा और पी लेता हूं, जब बदनाम हो ही गया हूं। मृणाल नमस्ते।
मैम ये कलम लगी है तो पी ही लेते हैं।
हम्म, आधुनिक काल में ब्रज भाषा का स्थान किसने ले लिया बच्चों?
खड़े बोले।
खड़ी बोली ले लिया। बहुत सही जवाब, ठीक है। नौ नंबर देखो, आधुनिक काल में कुल मिलाकर, आधुनिक काल में कुल मिलाकर, आधुनिक काल में कुल मिलाकर, एक बार पकड़ा दो तूफान। आधुनिक काल में कुल मिलाकर पद्य और गद्य बराबर लिखा गया, पद्य अधिक लिखा गया, गद्य अधिक लिखा गया। फटाफट रिवीजन कर लो एक बार, नए लोगों को भी मौका मिले, फिर और कठिन प्रश्न कराऊंगा। तुम लोग देखो, मैं ये जो दवा पी रहा हूं वो दवा ये है, तुम्हारी दवा। अच्छा प्रतीक्षा गई नहीं लगता है, हमारी बात सुन ली।
आधुनिक काल में कुल मिलाकर नौ नंबर बताइए। हाँ, गद्य अधिक लिखा गया। आधुनिक काल में क्या अधिक लिखा गया? गद्य अधिक लिखा गया। अच्छा, ईसाई पादरियों ने किस प्रकार हिंदी गद्य के प्रसार में योगदान किया? जल्दी से बताइए। ईसाई पादरियों ने किस प्रकार हिंदी के गद्य में योगदान दिया? उन्होंने गद्य लेखन पर पुरस्कार दिए, स्वयं हिंदी गद्य में लिखा, बाइबल का हिंदी में अनुवाद कराया, उसे बांटा, उपयुक्त तो सभी। बताइए, ईसाई पादरियों ने किस प्रकार हिंदी गद्य के प्रसार में योगदान दिया? बाइबल का हिंदी में अनुवाद कराया और उसे बांटा। बाइबल का हिंदी में अनुवाद कराया और उसे बांटा, इससे साथ में बी होगा नहीं।
यही
हाँ, गद्य का प्राचीनतम रूप किस ग्रंथ में? चौरासी चंद छंद वर्णन वाला क्या है? गद्य की पहली क्या माना जाता है उसे? चंद छंद वर्णन किस कवि की है ये? गंग कवि ना। हाँ, वो प्रश्न दूसरा है, ये सही है एकदम। ईसाई पादरियों वाला भी सही है। ग्यारह, लेखक चतुष्टय का महत्व किस साहित्य की किस विधा के विकास के लिए आंका जाता है? लेखक चतुष्टय का महत्व, लेखक नहीं, ऑफलाइन नहीं पढ़ाता हूं मैं। लेखक चतुष्टय का महत्व हिंदी साहित्य की किस विधा के विकास में आंका जाता है? हम्म, बताइए। लेखक चतुष्टय का महत्व हिंदी साहित्य के किस विधा के विकास के लिए आंका जाता है? हाँ, हिंदी गद्य के लिए। लेखक चतुष्टय का हिंदी गद्य के लिए। रिवीजन करो, फटाफट रिवीजन करो। सुख सागर की विषय वस्तु क्या है? जल्दी बताइए, सुख सागर है इसकी विषय वस्तु क्या है? और आप लोग जिनको नोट्स चाहिए, जिनकी जिनको नोट्स चाहिए मतलब प्रैक्टिस सेट चाहिए, जिनको भी प्रैक्टिस सेट चाहिए वो मुझसे वो ले सकते हैं और उसे प्रिंट करा के आप लोग उसे पढ़िए, आपको आसानी हो जाएगी। यूनिट एक से लेकर यूनिट दस तक tgt pgt के छत्तीस सौ प्रश्न, NET/JRF के पच्चीस सौ प्रश्न लगे हुए हैं। आप लोगों को ये नंबर देता हूं, इस नंबर पे फोन करके जानकारी ले सकते हैं, seven nine eight two eight triple six four zero. अगर आपको NET/JRF या tgt pgt class करनी है तो भी, और वो भी करके आप ले सकते हैं ना। हाँ, यहाँ पे आपको जानकारी मिल जाएगी। सुख सागर की विषय वस्तु संबंधित है, किससे संबंधित है? विष्णु पुराण से। सुख सागर लिखा किसने है? सदा सुखलाल ने। किसने? सदा सुखलाल ने। बहुत बढ़िया। तेरह नंबर बताइए, प्रेम सागर का वर्ण विषय क्या है? प्रेम सागर, प्रेम सागर का वर्ण विषय क्या है? प्रेम सागर का वर्ण विषय क्या है? तेरह नंबर।
तो भागवत पुराण के दशम स्कंद का अनुवाद है प्रेम सागर। प्रेम सागर किसका है? लल्लू लाल का। प्रेम सागर किसका है? लल्लू लाल का। किसका है? लल्लू लाल का। अगर मैं चौदह नंबर की बात करूं, कौन सी एक रचना राजा शिवप्रसाद सितारे हिंद की नहीं है? कौन सी एक रचना राजा शिवप्रसाद सितारे हिंद की नहीं है? कौन सी एक रचना राजा शिवप्रसाद सितारे हिंद की नहीं है? tgt pgt निम्नलिखित में से कौन सी एक रचना राजा शिवप्रसाद सितारे हिंद की नहीं है? हाँ, उदय पूर्वोदय किसका, पूर्वोदय किसका है? बहुत बढ़िया जवाब। डी किसका है? चौदह नंबर। भारतेंदु का क्या है ये? कौन सी रचना है? भारतेंदु का निबंध है ये। बहुत बढ़िया, बहुत सही जवाब, उम्दा। पंद्रह नंबर बताइए, कौन सा एक व्यक्ति फोर्ट विलियम कॉलेज से संबंधित नहीं रहा? एक ऑप्शन है या दो ऑप्शन है? बहुत बढ़िया जवाब, उम्दा। पंद्रह नंबर बताइए। MP TET yes yes Sonu Kumar, बिल्कुल पंवार, बताओ भैया पंद्रह नंबर। हम्म लल्लू लाल, सदल मिश्र, गिलक्राइस्ट और मुंशी सदा सुखलाल, किनका संबंध फोर्ट विलियम कॉलेज से कभी संबंध नहीं रहा? किसका? मुंशी सदासुख लाल का। मुंशी सदासुख लाल का संबंध नहीं रहा। बाकी ये लोग तो भाषा मुंशी थे, गिलक्राइस्ट तो भैया प्रधानाचार्य है ही थे। भारतेंदु युग में हिंदी भाषा तथा राष्ट्रीय विचारधारा को आगे बढ़ाने में महत्वपूर्ण योगदान देने वाले कौन से विचारक हैं? सर जी, क्या सर जी? सर जी वाइबो किसकी आ रही है? वॉइस किसकी आ रही है? भूत की आवाज आ रही है। मैं रहता हूं ना गुफा में, कंदरा में, तो यहां से भूतों की आवाज आती है, ठीक है। हाँ, भारतीय युग में हिंदी भाषा तथा राष्ट्रीय विचारधारा सोलह नंबर की अगर मैं बात करूं तो स्वामी दयानंद सरस्वती हैं। दयानंद सरस्वती, इनकी रचना का क्या नाम था? हाँ, भाषा क्या थी?
हिंदी।
बहुत बढ़िया, उम्दा भूत जी। नीचे पुस्तकों और लेखकों के जोड़े दिए गए हैं। नीचे पुस्तकों और लेखकों के जोड़े दिए गए हैं, इनमें एक जोड़ा गलत है। बताइए कौन सा जोड़ा गलत है? जोड़ा का नाम लेते ही मन में है कि नहीं? जोड़ा का नाम आते ही मन में क्या, हमारा जोड़ा कब बनेगा?
नमस्ते नमस्ते कृतिका। हम्म नीचे पुस्तकों में लेखकों और जोड़े दिए गए हैं। सत्रह नंबर की अगर मैं बात करूं,
ए राम प्रसाद निरंजनी का
हम्म कौन सा?
ए
हम्म भाषा योग वासिष्ठ किसका है? राम प्रसाद निरंजनी, राम प्रसाद निरंजनी। अगर मैं अठारह नंबर की बात करूं, आचार्य शुक्ल के अनुसार प्रथम प्रौढ़ गद्य लेखक माना जाता है। बताओ बच्चा, बहुत सही जवाब। आचार्य शुक्ल के अनुसार कौन सा प्रथम प्रौढ़ गद्य लेखक?
राम प्रसाद
अठारह नंबर बताइए। अठारह नंबर क्या है? राम प्रसाद निरंजनी। आचार्य शुक्ल के अनुसार कौन सा प्रौढ़ गद्य लेखक माना जाता है? राम प्रसाद निरंजनी। भारतेंदु हरिश्चंद्र से पूर्व हिंदी गद्य की शैली क्या थी? भारतेंदु हरिश्चंद्र से पूर्व हिंदी गद्य की शैली।
मेरा जोड़ा कब बनेगा?
तुम्हारा जोड़ा जल्दी बनेगा, बहुत जल्दी बन जाए। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने पूर्व हिंदी गद्य की शैली क्या थी? उन्नीस नंबर। उर्दू फारसी उर्दू सी वाला हो जाएगा ना। उर्दू फारसी युग नहीं थी, भारतेंदु हरिश्चंद्र से पूर्व हिंदी गद्य क्यों नहीं थी?
ये होना चाहिए
सही है, दोनों सही है। तारा कुमारी नमस्ते। चलें, नमस्ते पूजा सिंह नमस्ते, खुश रहो, खूब मेहनत करो। तो 20 नंबर बताइए, 20 नंबर बताइए। 19वीं शताब्दी के पूर्व नवजागरण का संदेश। 19वीं शताब्दी के पूर्व नवजागरण का संदेश। 19वीं शताब्दी के पूर्व, 19वीं शताब्दी के पूर्व नवजागरण का संदेश जल्दी बताओ।
ना। धर्म के विभिन्न संप्रदायों द्वारा।
19वीं शताब्दी के पूर्व नवजागरण का संदेश। मंजू मिश्रा मेहनत करो, खूब पास हो जाओ जल्दी से। आ, धर्म के देखो अपना जोड़ा मत बनाओ। आपको एक घटना बता देता हूं, आपको एक घटना बता देता हूं। मेरे एक मित्र हैं प्रयागराज में, कहाँ रहते हैं? नहीं, गऊ घाट पे रहते हैं। मेरे एक मित्र हैं प्रयागराज में गऊ घाट पे रहते हैं, बहुत खुश थे हमारी शादी होने वाली, शादी होने वाली है। उसके बाद संजोग से उनकी बात लड़की से हो जाती है। पहले दिन खूब अच्छी अच्छी बात होती है, तुम मुझे प्यार करोगी? वो कहती है हाँ बहुत प्यार करूंगी। तो बोलती हैं कि कैसे कैसे प्यार करोगे? बोले ऐसे ऐसे प्यार करेंगे, अपना बातचीत होती रहती खूब बढ़िया, कहाँ कहाँ घुमाओगे, खूब बढ़िया बात होती है। तीसरे दिन जब मामला सीरियस होने लगता है, शादी उदी की डेट आने लगती है, तो उन्होंने उनसे पूछा, उन्नीस का क्या? उन्नीस के भी दोनों क्यों नहीं होगा? भारतीय हरिश्चंद्र से पूर्व हिंदी क्यों नहीं थी, उर्दू फारसी से युक्त, क्या दिक्कत है? तो उसके बाद क्या हुआ, घटना तो पूरी सुन लो। अच्छा, संस्कृत शब्दों से युक्त विशुद्ध हिंदी।
तो है
हम्म तो उसके बाद क्या हुआ, बात तो सुन लो पूरी। फिर अब भाई साहब लड़की एकदम इमोशनल हो गई, लड़की सोची यही मेरे भावी पति हैं। अब एकदम उनको एकदम देखने लगी मेरे भावी पति हैं, खूब बढ़िया, उसके अंदर इमेजिंग फीलिंग जो भी होता है, और आने लगी सिंधु कुमारी। अब क्या हुआ, फिर लड़की के अंदर लड़कित्व तो जाग गया, उसके अंदर स्त्रीत्व तो जाग गया, उसके अंदर नारीत्व तो जाग गया, उसके अंदर पत्नीत्व तो जाग गया। और लड़की ने मैसेज किया कि मेरे होने वाले बाबू, लड़के ने कहा जी बेबी। लड़की ने कहा एक बात बताऊं, उसने कहा यस बेबी। उन्होंने कहा कि जब मैं आऊंगी तो मुझे हर साल, मुझे आप हर साल एक बढ़िया क्या दोगे, ज्वेलरी दोगे। लड़का थोड़ा सा ठहरा, हाँ या ना का जवाब देता, इसके पहले लड़की ने खुद मैसेज कर दिया कि ये ज्वेलरी साल में होगी, इसमें जन्मदिन, जन्मदिन और प्लस, इसमें जन्मदिन प्लस आ, कौन सा मैरिज एनिवर्सरी, सालगिरह, ये शामिल नहीं है उसमें। मैरिज, उसने कहा कि ज्वेलरी में जन्मदिन ये सालगिरह शामिल नहीं है, इसको अलग से रखा जाएगा, ये साल का एक अलग हो गया। लड़का बोला कि इतनी ज्वेलरी क्या करोगे, शादी में भी तुम्हारे पास ज्वेलरी जाएगी। लड़की बोली सब मैं पहनूंगी अलग अलग रोज। लड़का कुछ बोलता, इससे पहले लड़की का तीसरा मैसेज आया कि हमारे मित्र हैं उन्होंने हमको भेजा था, तो उसका मैसेज आया कि बिना रोए दिलाना है, बिना रोए मतलब आपको रोना नहीं है, बिना रोए दिलाना है। लड़का इस पे भी कोई जवाब नहीं दिया। और अगला मैसेज आ गया, चाहे जितने का लूं, चाहे जितने का लूं। उसके बाद लड़का कैलाश पर्वत के पीछे भगवान को बुला रहा है, भगवान भगवान हमारी मदद करो, हमारी मदद करो। तब से आया नहीं है, जब वो आएगा तो मैं पूछ के बताऊंगा आगे क्या हुआ। जितनी घटना तब तक की थी मेरी जानकारी में उतना मैं बता देता हूं, आगे की घटना के लिए आप इंतजार करें, शादी हो जाएगी तो बताऊंगा। बीस नंबर पाइए आप, उन्नीसवीं शताब्दी वाला हो गया। इक्कीस नंबर बताइए आप, ईसाई मिशनरियों, ईसाई मिशनरियों के स्वार्थ भावना ने, अरे एक चीज और उसमें, अरे रुक जाओ रुक जाओ, पीछे आ जाओ पीछे आ जाओ। फिर एक चीज और आया, लड़का यहां अभी हाँ या ना नहीं किया था, लड़का हाँ या ना नहीं किया था, तब तक एक मैसेज और आ गया और लड़की ने कहा कि एक चीज और है बाबू। लड़के ने कहा क्या बताओ, उसके बाद उसने बेबी शब्द यूज नहीं किया, क्या बताओ। तो लड़की ने कहा कि प्लीज सुबह की चाय आप बना दोगे ना। लड़का बेचारा नंगे पांव उठा, कैलाश पर्वत की तरफ चला गया, जिस कपड़े में था उसी कपड़े में चला गया, घर से कपड़ा ले जाना भी भूल गया साथियों, और वहां फोन लग नहीं पा रहा है। फोन लगेगा तो अगली क्लास में आपको इसके आगे की जानकारी दूंगा। ईसाई मिशनरियों की स्वार्थ भावना से धार्मिक क्रांति उत्पन्न की, जिसका उद्देश्य क्या था? <clears throat> बताओ बताओ बताओ। <laughs> ईसाई मिशनरियों की स्वार्थ भावना ने धार्मिक क्रांति उत्पन्न की, जिसका उद्देश्य क्या था? 21 है ना। ईसाई मिशनरी स्वार्थ भावना के ने धार्मिक क्रांति उत्पन्न की, जिसका उद्देश्य क्या था?
ए और बी
में स्वार्थ भावना धार्मिक क्रांति उत्पन्न हुई जिसका उद्देश्य, ईसाई मिशनरियों की स्वार्थ भावना से धार्मिक क्रांति उद्देश्य क्या था? ईसाई मिशनरियों की निंदा, ये भी गलत है। हिंदुओं को अपना धर्म परिवर्तन करने से रोकना, हिंदू धर्म का प्रचार प्रसार करना, इसमें तो कोई सही नहीं लग रहा है। ये प्रश्न काट दो आप, आगे बढ़ जाओ। सांस्कृतिक पुनर्जागरण, सांस्कृतिक पुनर्जागरण की आवश्यकता महसूस की गई, सांस्कृतिक पुनर्जागरण की आवश्यकता महसूस की गई साथियों,
चौथा दिवस।
बताओ भाई, है कि नहीं? सांस्कृतिक पुनर्जागरण की आवश्यकता महसूस की गई भारतीय जनता को जागृत करने के लिए। 22 नंबर, दिल खोलकर भारी कथा। हम्म, अरे बालो मेरे साथ नहीं हुआ, अपने साथ वाली घटना नहीं बताता कोई। सांस्कृतिक पुनर्जागरण की आवश्यकता महसूस की गई, 22 नंबर बताइए।
इनमें से सभी उपयुक्त सभी।
हम्म, देखो, भारतीय जनता को जागृत करने के लिए, कुप्रथाओं तथा अंधविश्वासों का विरोध करने के लिए, भारतीय एकता स्थापित करने के लिए, उपर्युक्त सभी। ठीक है भैया, अगर मैं और आगे बढ़ूं, 23 नंबर, भारतेंदु युग में, भारतेंदु युग में मध्यवर्गीय सामाजिक परिस्थितियों का चित्रण हुआ, उच्च वर्गीय सामाजिक परिस्थितियों का क्या होगा आंसर? आंसर कोई नहीं बता रहा यार, अनुज पांडे चुप हो जाओ, तुम लोग बोलना ही मत, तुमको पता नहीं कहां से आंसर सुनाई पड़ जाता है, बाकी प्रश्न पे ध्यान नहीं है। मृणाल बताओ भाई, भारतेंदु युग में क्या है 23 में? 23 में बताओ, अब मत पेस्ट करो, अब मत पेस्ट करो, 23 नंबर बताओ,
मध्यवर्ग सामाजिक
बताओ भारतेंदु युग में मध्यवर्गीय सामाजिक परिस्थितियों का चित्रण बिल्कुल, उच्च वर्ग सामाजिक परिस्थितियों, निम्न वर्ग, ये मध्य वर्ग आया बीच में, उच्च वर्ग निम्न वर्ग पहले था, मध्य वर्ग बीच में आया, मध्य वर्ग में सबको समाहित किया गया, तो इसका सही आंसर मध्य वर्ग है। अगर 24 की तरफ बढ़ू, भारतेंदु हरिश्चंद्र के काल में हिंदी गद्य में नाटक, निबंध, आलोचना ये सभी क्या लिखे गए? आपके सामने प्रश्न है। सर मेरा कमेंट नहीं देखते, सामिया तुम्हारा कमेंट देखा नहीं, अभी मैं पढ़ने में तल्लीन हूं, देख लूंगा।
कोई आया है मुझे मिश्रा जी मिश्रा जी कह रहा है। भारतेंदु हरिश्चंद्र के काल में हिंदी गद्य में ये सभी है ना, ये सभी। पच्चीस नंबर बताइए आप, भारतेंदु युगीन काव्य प्रवृत्तियों में कौन सा एक सही नहीं है? बताओ <clears throat> जल्दी से बताइए कि भारतेंदु युगीन काव्य प्रवृत्तियों में कौन सी एक सही नहीं है। ट्वेंटी फाइव। हाँ देखो, राष्ट्र प्रेम भी है, सामाजिक दुर्दशा, हास्य व्यंग भी है, विरह वर्णन आप में। भारतेंदु कवि, भारतेंदु किसके लिए विरह करेंगे? भारतेंदु विरह किसके लिए करेंगे बताइए। मेरा भी देख लो, ज्योति औडिच क्या नाम है आपका? अब तुम लोग ऐसे बोलो, देख लो इधर भी एक बार मैं हूं ना, मेरा भी मैसेज आ रहा है या ना, तो देखो सब लोग देखने लगेंगे, मैं ही नहीं है कि नहीं। छब्बीस नंबर देखो, जब मैं यूट्यूब की क्लास लेता हूँ ना, ज्यादा कमेंट देख नहीं पाता, रुकना पड़ता है, कमेंट तेजी से भागता है। हाँ बिल्कुल, ये TGT PGT NET/JRF सब एक साथ चलता है। हिंदी कविता के आधुनिक युग का प्रवर्तन किसे माना जाता है? हिंदी कविता के आधुनिक युग का प्रवर्तन किसे माना जाता है? मोस्टली एक आंख लिख दिए तो उससे मतलब नहीं होता। बताओ <laughs> पूजा, तो कहते हैं हिंदी कविता के आधुनिक युग का प्रवर्तक किसे माना जाता है? ट्वेंटी सिक्स, तो वो माना जाता है भारतेंदु हरिश्चंद्र को। बहुत ही सही जवाब, उम्दा जवाब, बढ़िया जवाब। अगर मैं और आगे बढ़ूंगा, सत्ताईस नंबर बढ़ूंगा, भारतेंदु हरिश्चंद्र ने काव्यधारा को किस ओर, किस ओर मोड़ा? भारतेंदु हरिश्चंद्र ने काव्यधारा को किस ओर मोड़ा? सत्ताईस नंबर बताइए।
स्वदेश
श्रृंगार की ओर तो पहले से थी, श्रृंगार की ओर मोड़ने का कोई मतलब नहीं था, रीत की ओर पहले ही थी, निर्गुण भक्ति पहले ही थी, स्वदेश प्रेम आपको मिल गया, एकदम सही जवाब। अट्ठाईस नंबर बताइए, हिंदी कविता में राष्ट्रीयता की तान सबसे पहले किसने सुनाई? राष्ट्रीयता की तान सबसे पहले किसने सुनाई? वैसे जब ना ज्यादा गर्मी होती ज्यादा ठंडी होती वाला मौसम ज्यादा बढ़िया होता है। हिंदी कविता में राष्ट्रीयता की तान सबसे पहले किसने सुनाई? तो भारतेंदु हरिश्चंद्र है वो। अगर मैं और आगे बढ़ूं, उनतीस नंबर तरफ बढ़ूं, भारतेंदु ने रीतकालीन मुक्तकों का संकलन किस नाम से किया? भारतेंदु ने रीतकालीन मुक्तकों का संकलन किस नाम से किया? भारती भूषण, रस कुमार, सभा विलास और सुंदरी तिलक।
कह रहे हैं आपका ध्यान किधर है, आपके स्टूडेंट इधर है, ऐसे बोला जाता ना। ठहरिए, आपका ध्यान किधर है, मधुशाला इधर है। फिर ठहरते ठहरते आदमी जाता है, सोचता है लूं या ना लूं, लूं या ना लूं। फिर पर्स निकालता है, सोचता है लूं या ना लूं, और आगे बढ़ता है, एकदम उसके मुंडी के पास चला जाता है, काउंटर के पास। तब वो कहता है भैया एक बोतल दे दो। और एक बोतल लेने के बाद जब ले लिया, उसका द्वंद्व खत्म हो गया। अब एकदम खुश है वो। छोटा सा ढक्कन होता है, खोलेगा उसे, उसे जय भैरव बाबा जय भोलेनाथ सबका नाम लेगा वो। फिर भाई साहब गिलास उठाएगा, गिलास में डालेगा, और ज्यों अमृत पेट में गया, दस मिनट बाद भाई साहब उसके पैर में हाथी के समान बल आ जाता है। जो आदमी हिलता ऐसे आ रहा था वो ऐसे चलने लगता है, ऐसे पृथ्वी थरथराने लगती है, बीमारी भाग जाती है, टूटा दिल जुड़ने लगता है, प्रेम का महबूबा को एकदम याद आने लगती है। समझ गए नहीं क्या मतलब? सोचो क्या गजब अमृत है, इसीलिए उसका नाम सोमरस था पहले। भारतेंदु ने क्या नाम है? सुंदरी तिलक। अगर तीस नंबर की बात करूं, भारतेंदु की कविता में सबसे बड़ी विशेषता क्या है? सबसे बड़ी विशेषता क्या है? बहुत ताकत है। मैं अगर मुख्यमंत्री बन जाता तो उसको <laughs> अंतरराष्ट्रीय पे घोषित कर देता, <laughs> उसको मैं अंतरराष्ट्रीय पे घोषित कर देता, इंटरनेशनल पे। हाँ बताओ, भारतेंदु की कविता की सबसे बड़ी विशेषता क्या है?
प्राचीन और नवीन का समन्वय।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। दीप्ति शुक्ला, तीस नंबर, थर्टी नंबर बताइए। प्राचीन और नवीन का समन्वय है ना, सांप्रदायिक कट्टरता, देखो ये भी है ब्रज और खड़ी बोली, लेकिन सबसे बड़ी विशेषता पूछा जा रहा है, है ना। द्वंद्व उनमें ये भी था, खड़ी बोली बनाम ब्रज भाषा, आधुनिक बनाम पुरातन, है ना, तो लेकिन वो विशेषता मारेगा, है ना, व्यंग द्वारा अंग्रेजी शासन ये नहीं। तो इकतीस नंबर, कौन सी रचना भारतेंदु की नहीं है? कौन सी रचना भारतेंदु की नहीं है? गुरु जी को प्रधानमंत्री बना जाए। अगर यही बात सुन लें जितने सब वो हैं शराबी, तो भाई साहब हमको वो एकदम चुनाव जिता देंगे। नहीं कहेंगे सर जी तुम संघर्ष करो, हम तुम्हारे साथ हैं। कौन सी एक रचना भारतेंदु की नहीं है? इतिहास निमित्त नाशक है किसका बताओ? शिव प्रसाद सिंह का है। शिव प्रसाद सितारे सिंह नहीं, शिव प्रसाद सिंह का है, उन्हीं का नाम तो था शिव प्रसाद सिंह, नहीं वो अलग है। शिव प्रसाद सितारे हिंद का नहीं, शिव प्रसाद सिंह का है, देख लेना एक बार, है ना। बताओ बच्चों, अगर मैं बत्तीस नंबर तरफ बढ़ूं, भारतेंदु बाबू के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? जल्दी से बताइए। हम्म भारतेंदु बाबू के संबंध में आप देखो, वह रसिक थे, वह कविता के लिए किसी बात से बधे नहीं थे, उन्होंने भक्ति और चित्रण ठीक है, वह राम भक्त नहीं थे। अच्छा, ये किसकी पंक्तियां हैं? पी प्यारे तिहारे निहारे बिना सितारे हिंद का है। चेक किया कि नहीं?
राजा शिव प्रसाद सितारे
चेक किया ना? शिव प्रसाद सितारे इतिहास तिमिरनाशक से। अच्छा हाँ ठीक है यार, भारतेंदु की बात है तो वही, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, शिव प्रसाद सितारे हिंद। बत्तीस बताओ, द हम राम भक्त नहीं थे ना। भारतेंदु जी ने विषय वस्तु की दृष्टि से हिंदी काव्य में क्या परिवर्तन किया? भारतेंदु जी ने विषय वस्तु की दृष्टि से हिंदी काव्य में क्या परिवर्तन किया? तैंतीस नंबर बताइए, तैंतीस नंबर बताइए। साहित्य में देश हित बिल्कुल किया, हिंदी साहित्य को नवीन मार्ग दिखाया, हमारे साहित्य को नवीन विषयों से, तो उपर्युक्त सभी हो जाएगा। कौन सा भारतेंदु मंडल का लेखक नहीं है? प्रताप ठाकुर, बद्रीनारायण और श्रीधर पाठक। देखते ही आप पहचान जाओगे चौंतीस नंबर का कि श्रीधर पाठक है ना, क्योंकि आपको याद कराया था। सुमली मैम। अच्छा पैंतीस नंबर की बात करता हूं मैं। भारतेंदु मंडल के लेखकों की सर्वप्रमुख विशेषता, भारतेंदु मंडल के लेखकों की सर्वप्रमुख विशेषता सही है। इनके कृतित्व में राष्ट्रीय भावना मुखर हुई। ये सभी पत्रकार थे, किसी न किसी पत्र का स्वयं संपादन करते थे। इन लेखकों में अधिकांश नाटककार थे और इन्होंने हिंदी साहित्य की अभिधा वृद्धि में प्राण प्रण सहयोग दिया। बताओ पैंतीस नंबर बताइए, पैंतीस नंबर आपके पास है। हाँ, ये सभी पत्रकार थे, किसी न किसी स्वयं संपादक से जुड़े थे। भारतेंदु हरिश्चंद्र के समय में हिंदी गद्य की बड़ी उन्नति हुई और इनके दो सहयोगियों पर प्रमुख भूमिका थी, जिनमें एक का नाम प्रताप नारायण, दूसरे का नाम क्या था बताइए? दूसरे का क्या नाम था? क्या नाम था? बालकृष्ण भट्ट। पैंतीस के बाद छत्तीस पर जाओ, बालकृष्ण भट्ट। बहुत बढ़िया जवाब, सही जवाब। अगर मैं सैंतीस नंबर की बात करूं, भारतेंदु मंडल के किस लेखक को उस युग का अत्यंत सजग, गहरी सूझबूझ वाला भारतेंदु का सफल उत्तराधिकारी माना जाता है?
बताइए। सैंतीस नंबर, सैंतीस नंबर का अगर आपने जवाब दिया बाल मुकुंद गुप्त तो आपका एकदम सही जवाब है। शिव शंभू चिट्ठे किसके हैं? इन्हीं के हैं। अड़तीस, प्रेम मालिका, प्रेम फुलवारी, प्रेम सरोवर, प्रेम माधुरी, अश्रु तरंग आदि रचनाएं किसकी हैं? आपका एकदम सही जवाब आना चाहिए। कि प्रेम मालिका, प्रेम फुलवारी, प्रेम सरोवर, प्रेम माधुरी, अश्रु तरंग आदि रचनाएं किसकी हैं? अगर मैं और आगे बढ़ूं, उनतालीस नंबर बढ़ूं, प्रताप नारायण मिश्र की रचना के मुख्य क्षेत्र थे। प्रताप नारायण मिश्र की रचना के मुख्य क्षेत्र क्या थे? क्या नहीं बता रहा मैं, मैसेज ज्यादा देख नहीं पा रहा हूं। तो प्रताप नारायण मिश्र की रचना के प्रमुख क्षेत्र थे कविता, निबंध, नाटक और ये सभी। हाँ, कविता, निबंध, नाटक सभी इन्होंने लिखा, प्रताप नारायण मिश्र के सभी थे। चालीस नंबर बताइए, ठाकुर जगमोहन की रचना है। ठाकुर जगमोहन की रचना है श्यामा स्वप्न, श्याम सरोजिनी, श्यामलता, ये सभी।
सभी।
आप लोग मेरी सारे प्रैक्टिस को सेट करना, सॉल्व करना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ठाकुर जगमोहन सिंह की रचना चालीस नंबर। और जो भी विद्यार्थी <clears throat> सिस्टमेटिक रूप से प्रैक्टिस करना चाहेंगे, चाहे वो tgt pgt और NET/JRF, वो हमसे ई बुक ले लेंगे, है ना। ई बुक आप लेके आप उस पर उसका पेमेंट पे करना पड़ता है, आप उसे लेके प्रिंट करा के आप उसे पढ़िए। Number seven nine eight two eight triple six four zero, ये मेरा ऑफलाइन ऑफिस का नंबर है, यहाँ पे आपको जानकारी मिल सकती है। चाहे आपको NET/JRF में कोर्स लेना हो या NET/JRF का नोट्स लेना हो या tgt pgt का या किसी भी एग्जाम का। ठाकुर जगमोहन सिंह की रचना है क्या क्या?
सभी।
हाँ, श्यामा स्वप्न, श्यामा सरोजिनी, श्यामलता। फोर्टी वन, हिंदी का पहला दैनिक समाचार, दैनिक पूछा जा रहा है।
समाचार।
क्लास का टाइमिंग आप देख लीजिए, प्रत्येक दिन साढ़े बारह बजे, साढ़े बारह बजे आपकी मधुशाला बैच का समय है और रात के नौ बजे मेरी क्लास, रात के नौ बजे, नौ बजे मैं अक्सर पी वाई क्यू सेट कराता हूं और सुबह एम सी क्यू कराता हूं। मेरा टेलीग्राम चैनल भी है, rahi adhyayan dhaam सर्च करके जुड़ जाइए, यूट्यूब चैनल से जुड़ जाइए, व्हाट्सएप ग्रुप आप इस नंबर से करके जुड़ सकते हैं seven nine eight two eight triple six four zero, जिससे आपको क्लास की जानकारी वगैरह मिलती जाएगी। तो आप बताइए कौन सा है? उदंत मार्तंड मत लगा देना।
सभी समाचार।
हाँ, समाचार सुधा, पहला दैनिक समाचार पत्र पूछा जा रहा है उन्नीस सौ चौवन में, और राजा, अच्छा समाचार सुधा वर्षण, और प्रजा हितैषी किसका?
उन्नीस सौ चौवन। सुंदर से।
राजा लक्ष्मण सिंह का, श्याम सुंदर सेन।
समझ पा रहे हो आप मेरी बात को? नहीं समझ पा रहे हो? हाँ चलिए। <clears throat> और बयालीस नंबर, हिंदी पत्रकारिता का आरंभ कब हुआ? हिंदी पत्रकारिता का आरंभ कब हुआ? आज इतना ही करते हैं क्योंकि मेरा फोन जो है वो सिस्टम बैटरी लो होने वाली है, मैं नहीं चाहता चार्जर लगाऊं। अगर आप बोलो तो चार्जर लगा दूं या छुट्टी कर दूं, है ना, तो छुट्टी कर दी जाए। चलिए आप जाइए, आज के लिए बस इतना ही। अठारह सौ चौवन होगा,
इसमें बी होगा भारतेंदु।
हाँ अठारह सौ, मैंने उन्नीस सौ लिख दिया, माफ़ी चाहूँगा, उन्नीस सौ तो हो ही नहीं सकता ना, ये सब तो अट्ठारह सौ की है ना, अठारह सौ चौवन, मैंने गलती से उन्नीस सौ लिख दिया। और इसका आप लोग एच डब्ल्यू करके बताना होमवर्क कमेंट करके। आज की क्लास इतनी ही, कल आपको और आगे कराऊंगा इसी के आगे जो शेड्यूल मैंने बताया था, है ना, ठीक है। करें, आवाज़ किसकी आ रही? मेरे स्टूडेंट यहाँ रहते हैं मेरे पास, उन्हीं की आवाज़ आती है, है ना, ठीक है जी। चलिए शुक्रिया, थैंक यू सो मच. और अब मिलता हूँ आप सभी से अगली क्लास में। और जिनको भी ये घर घर नोट्स मैंने लॉन्च किया था NET/JRF का, अगर आपको लेना है तो आप सभी लोग उस पर मैसेज कर सकते हैं ना, दोपहर के बाद। वो घर घर नोट्स कहाँ गया, आप ऐसे प्रिंट करा लेना इसे। और जिनको व्याकरण के नोट्स लेने सब मौजूद है मेरे पास, एक बार देख लो आप। ये बहुत बढ़िया आंसर के साथ दिए गए हैं, कुछ में व्याख्या भी है कुछ में नहीं। आप ऐसे करके ले लेना, मार्केट में आपको कोई बुक मिलेगी नहीं। ये एमसीक्यू है ना कि पीवाईक्यू। पीवाईक्यू की बुक तो आपको मिल जाएगी, एमसीक्यू यूनिट एक से दस तक हैं और tgt pgt के छत्तीस सौ प्लस प्रश्न है, है ना। तो इसे लेके आपको सॉल्व करनी चाहिए। जिसको भी लेना है seven nine eight two eight triple six four zero, और इसका प्राइस है पाँच सौ रुपये, लेकिन अभी आप ले सकते हो तीन सौ रुपये दे के, है ना। तीन सौ रुपये में एक ले सकते हो NET/JRF का, और अगर tgt pgt लेना है तो पाँच सौ रुपये पे कर देना दोनों का, ठीक है। बाकी अगर कोई खास दिक्कत होगी, सौ पचास की कोई दिक्कत नहीं है, जिनको भी लेना होगा आप ले लेना। और चार बजे के बाद फोन कर लेना, अभी फोन कोई उठाने वाला है नहीं, ठीक है ना। इसे प्रिंट करा के आपको मेहनत करके पढ़ो। शुक्रिया सभी का, धन्यवाद। और अब मिलता हूं आपसे।